हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल SSC TOOLS में। फ्रेंड्स, अगर आप किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं तो हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि आपके सारे क्वेश्चंस यहीं से मिलेंगे एग्ज़ाम में। फ्रेंड्स, जो हमारा आज का टॉपिक है वो है दर्रा। तो दर्रे होते क्या हैं? फ्रेंड्स, हम जो टॉपिक है दर्रे, इसको हम मैप के ज़रिए पढ़ने की कोशिश करेंगे और कुछ राइमिंग वर्ड्स के ज़रिए इसको याद करेंगे। दोस्तों, इससे पढ़ने का फ़ायदा क्या होता है? मैप से जब हम पढ़ते हैं तो हमें लंबे समय तक याद बना रहता है। तो सबसे पहले हम देखते हैं दर्रे। दर्रे आखिर होता क्या है? तो दर्रे को हम इंग्लिश में माउंटेन पासेस बोलते हैं। माउंटेन पासेस यानी कि दर्रे। माउंटेन पासेस होता क्या है वो देख लेते हैं। दोस्तों, जो दो माउंटेन्स होते हैं उनके बीच का जो रास्ता होता है जिसके ज़रिए हम माउंटेन्स के आर पार जा सकते हैं, तो उसको हम दर्रा बोलते हैं। यानी कि किसी भी दो पर्वतों के बीच का रास्ता दर्रा कहलाता है। तो दर्रा होता क्या है ये आपने समझा। इसमें क्वेश्चंस किस तरह के बनते हैं? क्वेश्चन आपका बनेगा, नाथुला दर्रा किस राज्य में स्थित है? तो नाथुला दर्रा सिक्किम राज्य में स्थित है। इसी तरह पूछा जाएगा जेलापला या जेलेपला दर्रा कहाँ स्थित है? तो जेलेपला दर्रा जो है वो सिक्किम राज्य में स्थित है। तो सिक्किम की लोकेशंस देख लेते हैं तो आपको जल्दी से याद हो जाएगा। तो दोस्तों, ये हमारा इंडिया का मैप है, इसमें हम देख लेते हैं सिक्किम राज्य कहाँ स्थित है। तो आपको यहाँ दिखाई दे रहा होगा सिक्किम राज्य जो है वो इस जगह यहाँ स्थित है सिक्किम राज्य। तो सिक्किम के हमने जो दो दर्रे पढ़े उसको आपको इस तरह याद रखना है, नाथुला और जेलेपला सिक्किम राज्य में स्थित हैं। तो इसको हम ट्रिक से कैसे याद रख सकते हैं दोस्तों? सिक्किम, सिक्किम का मतलब सिक्का आप समझ लेना, सिक्का तो समझते ही हो, कॉइन्स। अब सिक्के से हम क्या खरीद सकते हैं? जलेबी खरीद सकते हैं। तो इस तरह याद रखना आप, जलेबी। और सिक्के हम किस पे चढ़ाते हैं? नाथ पे चढ़ाते हैं। नाथ मतलब भगवान ईश्वर। तो इससे याद हो जाएगा, नाथ से नाथुला दर्रा और जेल जलेबी से जेलापला दर्रा। तो इस तरह आपको ट्रिक से लर्न हो जाएगा। सिक्के से हम क्या खरीद सकते हैं? जलेबी खरीद सकते हैं। तो सिक्के से हम जलेबी खरीद सकते हैं, तो जलेबी से हो गया जेलेपला दर्रा। और नाथ, नाथ पर चढ़ाते हैं सिक्के, नाथ यानी कि भगवान, तो नाथ से हो जाएगा नाथुला दर्रा। तो ये ट्रिक थी आपकी लर्न करने की। नेक्स्ट देखते हैं अरुणाचल प्रदेश। अरुणाचल प्रदेश में कौन से प्रमुख दर्रे स्थित हैं? सबसे पहले अरुणाचल प्रदेश की लोकेशन देख लेते हैं। दोस्तों, ये है हमारा भारत, और भारत में अरुणाचल प्रदेश आपको दिख रहा होगा कहाँ स्थित है। अरुणाचल प्रदेश जो है वो उत्तर पूर्व में स्थित है। ये है हमारा अरुणाचल प्रदेश राज्य। तो अरुणाचल प्रदेश में जो प्रमुख दर्रे स्थित हैं उसको देख लेते हैं। अरुणाचल प्रदेश में जो दो प्रमुख दर्रे स्थित हैं वो हैं बोमडिला और दूसरा है दिफू दर्रा। तो बोमडिला कहाँ स्थित है? अरुणाचल प्रदेश में। दूसरा दिफू दर्रा कहाँ स्थित है? वो भी अरुणाचल प्रदेश में स्थित है। तो इसको याद कैसे रखेंगे? इसको हम राइमिंग वर्ड के जरिए याद रखने की कोशिश करेंगे।
जैसे बोम अरुण, बोम अरुण आपको याद रखना है, बोम अरुण। तो आप बार बार इसको बोलेंगे राइमिंग वर्ड की तरह तो आपको लर्न हो जाएगा। बोम अरुण यानी कि बोम से बोमडिला, अरुण से अरुणाचल प्रदेश। इसी तरह आपको याद रखना है दफ़ा अरुण, दफ़ा अरुण। तो दफ़ा अरुण आप याद रखेंगे, राइमिंग वर्ड की तरह बार बार बोलेंगे तो आपको लर्न हो जाएगा। दफ़ा से दीफू दर्रा और अरुण से अरुणाचल प्रदेश। तो ये थी हमारी राइमिंग वर्ड की ट्रिक अरुणाचल प्रदेश के दर्रे याद रखने की। नेक्स्ट है हमारा मणिपुर राज्य। तो मणिपुर राज्य की सबसे पहले लोकेशन देखते हैं। तो ये है हमारा भारत, और भारत में मणिपुर कहाँ स्थित है तो आपको यहाँ दिख रहा होगा। मणिपुर जो है वो उत्तर पूर्व में आपको देखना है कहाँ स्थित है मणिपुर। तो मणिपुर की जो लोकेशन है वो ये है, ये है मणिपुर। तो मणिपुर कहाँ स्थित है आपको दिख गया होगा, उत्तर पूर्व राज्य में स्थित है। तो उत्तर पूर्व जो है उसमें सात राज्य स्थित हैं, तो ये सेवन सिस्टर्स कहलाते हैं, जिसमें एक मणिपुर भी है। दोस्तों ये याद रखने की बात है, जो सिक्किम राज्य है वो सेवन सिस्टर्स में नहीं काउंट किया जाता है। सेवन सिस्टर्स में यहाँ तक के पार्ट, ये पार्ट काउंट किया जाते हैं, जिसमें सात राज्य आपके आते हैं। तो मणिपुर आपको दिख गया होगा। तो मणिपुर में देख लेते हैं प्रमुख दर्रे कौन से हैं। मणिपुर का आपको एक प्रमुख दर्रा याद रखना है। मणिपुर का जो प्रमुख दर्रा है वो तुजू दर्रा है। तो तुजू दर्रा कहाँ स्थित है? मणिपुर में स्थित है। अब इसको याद कैसे रखेंगे? इसको भी हम राइमिंग वर्ड के जरिए याद रखने की कोशिश करेंगे। आपको बार बार इस तरह राइम करना है, तुजू मणि, तुजू मणि। तो तुजू मणि जब आप बोलेंगे तो आपको लर्न हो जाएगा कि तुजू दर्रा कहाँ स्थित है? मणिपुर में स्थित है। तुजू से तुजू दर्रा, मणि से मणिपुर। नेक्स्ट है उत्तराखंड। तो उत्तराखंड कहाँ स्थित है ये तो सभी को पता होगा, फिर भी हम लोकेशन में देख लेते हैं। तो दोस्तों ये है हमारा भारत का मैप, जहाँ उत्तराखंड ये रहा। तो उत्तराखंड कहाँ स्थित है? ये रहा। दोस्तों मैप के जरिए देखने का फ़ायदा ये होता है हमें जल्दी याद हो जाता है। तो उत्तराखंड में कौन से प्रमुख दर्रे स्थित हैं देखते हैं। तो उत्तराखंड में जो दर्रे स्थित हैं उनमें नाम आता है नीति दर्रा, माना दर्रा और लिपू दर्रा। लिपू मतलब लिपू लेख दर्रा। याद करने की ट्रिक क्या है? तो सबसे आप, सबसे पहले आप ये समझो, नीति दर्रा जो है वो उत्तराखंड में स्थित है। माना दर्रा जिसे हम कभी-कभी माणा, सॉरी एक सेकंड, माणा भी लिख देते हैं, माणा दर्रा। तो माना दर्रा या माणा दर्रा कहाँ स्थित है? वो भी उत्तराखंड में स्थित है। लिपू लेख वो भी उत्तराखंड में स्थित है। तो ये तीनों दर्रे कहाँ हैं? उत्तराखंड में स्थित हैं। अब इसको राइमिंग वर्ड के जरिए आप ऐसे याद रखना कि आपको बोलना होगा नीति उत्तरा, नीति उत्तरा। दोस्तों ये ट्रिक अभी कठिन लगेगी थोड़ी, लेकिन आप जब बार-बार बोलेंगे और उसका बार-बार रिवीजन करेंगे तो आपको खुद लगेगा कि ये ट्रिक सबसे सिंपल थी। तो नीति दर्रा कहाँ स्थित है? उत्तराखंड में। तो आपको बोलना है नीति उत्तरा। ऐसे ही आपको बोलना होगा माना उत्तरा, माना उत्तरा। दोस्तों यही ट्रिक सब फॉलो करते हैं, आपको भी यही ट्रिक फॉलो करनी है। माना उत्तरा और लास्ट वाला है लिपु उत्तरा। तो इस तरह आपको बोलना है लिपु उत्तरा, लिपु उत्तरा। तो आप राइमिंग वर्ड के जरिए इसको याद कर सकते हैं। नीति उत्तरा, माना उत्तरा और लिपु उत्तरा। नीति उत्तरा से नीति दर्रा उत्तराखंड, माना उत्तरा यानी कि माना दर्रा उत्तराखंड, लिपु उत्तरा से लिपुलेख दर्रा उत्तराखंड। तो इससे आपको याद हो जाएगा। दोस्तों उत्तराखंड में एक और दर्रा स्थित है जिसको हम हमें याद रखना है, देख लेते हैं वो कौन सा दर्रा स्थित है। उत्तराखंड में जो एक प्रमुख दर्रा और स्थित है वो है मोलिंगला दर्रा। तो इसको और याद रखना है मोलिंगला दर्रा। यहाँ लिख दे रहे हैं मोलिंग ला दर्रा। तो मुलिंगला जो है वो भी उत्तराखंड में स्थित है। तो मुलिंगला जो है वो भी उत्तराखंड में स्थित है। दोस्तों लिपुलेख जो दर्रा है उसकी विशेषता ये है कि यहाँ से हम कैलाश मानसरोवर यात्रा के लिए जान जाना जाता है ये दर्रा। कैलाश मानसरोवर की यात्रा के लिए लिपुलेख दर्रा जाना जाता है। भारत व चीन के बीच पहला सीमा व्यापार केंद्र था। लिपुलेख दर्रा जो था वो भारत और चीन के बीच पहला व्यापार केंद्र था। यानी कि यहाँ से होकर ये आपकी जैसे सेवन सिस्टर्स हैं और यहाँ चीन था, इसके यहाँ ये चीन है, तो यहाँ आपको चीन जाने के लिए इस दर्रे को हम यहाँ से पार करते थे, मणिपुर में जो स्थित है लिपुलेख दर्रा। तो इनके बीच क्या है, एक तो सीमा व्यापार केंद्र के लिए पहला दर्रा था ये, दूसरा यहाँ से कैलाश मानसरोवर की यात्रा की जाती है, तो ये इसके लिए फेमस है लिपुलेख दर्रा। नेक्स्ट है हिमाचल प्रदेश। तो हिमाचल प्रदेश की लोकेशन देखते हैं। दोस्तों ये है हमारा प्यारा भारत और ये है हमारा हिमाचल प्रदेश। तो दोस्तों जो हिमाचल प्रदेश में दर्रा स्थित है प्रमुख, वो है शिपकिला और दूसरा रोहतांग। शिपकिला हिमाचल प्रदेश, रोहतांग हिमाचल प्रदेश। इसको कोई ट्रिक से याद नहीं करना है क्योंकि ये सबसे सिंपल है। शिपकिला का नाम आप बार बार सुनेंगे तो याद रखना है जो शिपकिला दर्रा है वो हिमाचल प्रदेश में स्थित है। दूसरा रोहतांग दर्रा जो स्थित है वो भी हिमाचल प्रदेश में स्थित है। तो शिपकिला हिमाचल प्रदेश और रोहतांग हिमाचल प्रदेश। लद्दाख देख लेते हैं, लद्दाख कहाँ है। तो दोस्तों ये हमारा जम्मू कश्मीर है। तो जम्मू कश्मीर जो है इसका ये जो पार्ट है ये तो हमारा जम्मू कश्मीर में आता है, और शेष जो यहाँ से यहाँ तक का ये जो पार्ट है ये लद्दाख में काउंट किया जाता है। अब लद्दाख तो देख लेते हैं लद्दाख में कौन-कौन सी चीज़ें स्थित हैं। लद्दाख में काराकोरम दर्रा स्थित है। काराकोरम का नाम आपने बार बार सुना होगा, जो अक्सर न्यूज़ में रहता है। तो काराकोरम दर्रा लद्दाख, आपको याद रखना है। काराकोरम कहाँ स्थित है? लद्दाख में स्थित है। नेक्स्ट है जम्मू कश्मीर। तो जम्मू कश्मीर का आपको कैसे याद रखना है, जम्मू कश्मीर की लोकेशन आपने अभी देखी है। तो जम्मू कश्मीर में जो प्रमुख दर्रे स्थित हैं वो हैं बुर्जिला। बुर्जिला दर्रा कहाँ स्थित है? जम्मू कश्मीर में। बनिहाल, बनिहाल भी जम्मू कश्मीर में स्थित है। और जोजिला, जोजिला तो बहुत फेमस है, ये भी जम्मू कश्मीर में स्थित है। तो इसको याद करने की ट्रिक है आपकी, आपको इस तरह बोलना है, बुर्जी जम गई, ननिहाल जम गया और जिला जम गया। तो आपको कैसे याद रखना है एक बार लिख के बता देते हैं। बुर्जी जम गई, बुर्जी जम गई, ये ट्रिक है। अगर आप ट्रिक अच्छी नहीं लग रही हो आपको तो आप बेसिकली ऐसे ही याद कर सकते हैं, लेकिन आपको ट्रिक से ज़्यादा अच्छा याद होगा, ज़्यादा लंबे समय तक याद होगा, आपकी ज़ुबान पे बैठ जाएगा। तो बुर्जी जम गई। इसी इसी तरह आपको बोलना है जिला जम गया, जिला जम गया, बुर्जी जम गई, जिला जम गया और तीसरा ननिहाल जम गया। ननिहाल, ननिहाल मतलब नानी का घर जो होता है, ननिहाल जम गया। तो इस ट्रिक से आपको याद हो जाएगा। बुर्जी जम गई, बुर्जी से बुर्जिला, बुर्जिला कहाँ स्थित है? जम्मू कश्मीर में स्थित है। जिला से जो जिला और ननिहाल से बनिहाल दर्रा। तो इस तरह आपको ये लर्न हो जाएगा। तो बुर्जी से बुर्जिला दर्रा, ननिहाल से बनिहाल दर्रा और जिला से जो जिला, ये तीनों जम्मू कश्मीर में स्थित हैं। जो जिला की क्या विशेषता है? जो जोजिला दर्रा स्थित है हमारा, वो श्रीनगर को लेह से जोड़ता है, श्रीनगर को लेह से जोड़ता है। दोस्तों जो लेह है वो लद्दाख में स्थित है और श्रीनगर जो है वो जम्मू कश्मीर की कैपिटल है। तो हमने देखा था पिछली बार, अभी थोड़ी देर पहले, कि जो जम्मू कश्मीर है वो दो पार्ट में डिवाइड है, एक तो जम्मू कश्मीर और एक लद्दाख। तो लद्दाख जो है उसकी कैपिटल लेह है और जम्मू कश्मीर की कैपिटल क्या है? श्रीनगर। तो लेह को श्रीनगर से जोड़ने वाला जो दर्रा है वो हमारा जोजिला दर्रा है। नेक्स्ट देख लेते हैं महाराष्ट्र का। महाराष्ट्र कहाँ है? तो ये देख लेते हैं लोकेशन में। तो दोस्तों ये है हमारा इंडिया का मैप और ये है हमारा महाराष्ट्र। महाराष्ट्र कहाँ स्थित है? तो ये है हमारा महाराष्ट्र, जिसकी कैपिटल मुंबई है। महाराष्ट्र में जो हमारे प्रमुख दर्रे स्थित हैं वो हैं थालघाट और भोरघाट। थालघाट महाराष्ट्र और भोरघाट महाराष्ट्र। तो घाट घाट वाले जो हैं वो महाराष्ट्र में स्थित हैं, लेकिन दोस्तों यहाँ ध्यान रखना है पालघाट अलग से है, पालघाट अलग है, वो केरल में स्थित है। अभी हमें ध्यान रखना है थालघाट और भोरघाट। तो थालघाट और भोरघाट कहाँ स्थित हैं? महाराष्ट्र में स्थित हैं थालघाट और भोरघाट। फिर जो लास्ट है, लास्ट नहीं सॉरी, पालघाट जो है वो हमारा केरल में स्थित है। केरल की सबसे पहले लोकेशन देखेंगे। तो दोस्तों ये हमारा प्रायद्वीपीय भारत है और प्रायद्वीपीय भारत में यहाँ आप देख सकते हैं केरल कहाँ स्थित है। तो केरल जो है वो सबसे लास्ट में स्थित है। तो ये हमारा केरल है। तो केरल में कौन कौन सा दर्रा स्थित है? हमने देखा अभी केरल में कौन सा दर्रा स्थित है, पालघाट। पालघाट केरल में स्थित है, अकेला दर्रा स्थित है, आपको लर्न ऐसे ही हो जाएगा। नेक्स्ट चलते हैं आगे। तो पालघाट जो है उसकी कुछ विशेषता है, ये केरल तमिलनाडु को जोड़ता है, केरल से तमिलनाडु को जोड़ता है और ये नीलगिरी और अन्नामलाई पहाड़ी के बीच में स्थित है। अब ये पहाड़ियाँ कहाँ हैं ये डिटेल में हम आपको बाद में पढ़ाएंगे। अभी हम यहाँ से देख लेते हैं कुछ सिंपल में। यहाँ से जो सबसे नीचे स्थित है भारत में वो है कार्डेमम। तो कार्डेमम सबसे नीचे स्थित है, कार्डेमम जिसे इलायची पहाड़ियाँ कहते हैं, कार्डेमम। फिर नेक्स्ट कार्डेमम के जो ऊपर है वो हमारी कौन सी पहाड़ी स्थित है? अन्नामलाई, अन्नामलाई। फिर अन्नामलाई के जो ऊपर स्थित है ठीक, वो हमारी कौन सी है? नीलगिरी। तो ये है नीलगिरी। तो ये नीचे जो है साउथ की पहाड़ियाँ, इनका नाम आपको ध्यान रखना है। और भी पहाड़ियाँ हैं, जेव जेवराय, शेवराय और भी हैं, जावड़ी और भी हैं, तो ये आपको याद रखनी है। तो ये नहीं याद रखनी, ये हम बाद में पढ़ेंगे जब पहाड़ पढ़ेंगे उसमें। अभी आपको बस इतना ध्यान रखना है कि जो पालघाट की बात हो रही है तो पालघाट दर्रा जो है वो केरल में स्थित है और ये नीलगिरी और अन्नामलाई के बीच स्थित है। नीलगिरी हमारी कौन सी पहाड़ी थी? ये वाली, और अन्नामलाई हमारी सेकंड लास्ट थी। तो इनके बीच में यहाँ कोई दर्रा स्थित है वो है पालघाट, तो ये आपको याद रखना है। फिर है खैबर दर्रा। खैबर दर्रा कहाँ स्थित है? खैबर दर्रा जो है वो पाक और अफगानिस्तान के बॉर्डर पर स्थित है। पाक यानी कि पाकिस्तान और अफगानिस्तान के बॉर्डर पर स्थित है। इस दर्रे से आर्यों ने भारत में प्रवेश किया था। ये ये ही वो दर्रा है जहाँ से आर्य भारत में आए थे। तो खैबर दर्रा का नाम ध्यान रखना है, पाक और अफगानिस्तान के बॉर्डर पर स्थित है, ये भारत में स्थित नहीं है। लास्ट है हमारा चांगला दर्रा। तो चांगला दर्रा लद्दाख में स्थित है। लद्दाख की लोकेशन हमने देख ली थी मैप के जरिए। तो लद्दाख में कौन सा स्थित है? चांगला दर्रा। तो दोस्तों अभी हमने लद्दाख में हमने एक और दर्रा देखा था, वो कौन सा था? काराकोरम। काराकोरम जो है वो भी लद्दाख में स्थित है और अभी जो हम देख रहे हैं वो है चांगला दर्रा। तो चांगला दर्रा जो है वो भी लद्दाख में स्थित है। तो चांगला दर्रा जो है यहाँ से हम लद्दाख को तिब्बत से जोड़ता है। चांगला दर्रा जो है वो लद्दाख को तिब्बत से जोड़ता है। दोस्तों तिब्बत जो है वो चीन में स्थित है, तो लद्दाख को जो तिब्बत से जोड़ता है वो है चांगला दर्रा। तो दोस्तों ये थे हमारे दर्रे के कुछ क्वेश्चंस। इसके बाद वाले वीडियो में हम पहाड़ की बात करेंगे, जो भारत के प्रमुख पर्वत हैं उनकी बात करेंगे। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।